So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आप लोगों को हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। तो कल आप लोगों को बताया था कि sidhu moosewala पाजी हमारे बीच अभी नहीं रहा है, तो इस पर काफी सारे डीएचएच आर्टिस्ट रिएक्ट कर रहे थे, लेकिन उसके अलावा इंटरनेशनल आर्टिस्ट भी रिएक्ट कर रहे थे। तो जो राज से उन्होंने एक स्टोरी लगाते हुए लिखे थे रिप sidhu moosewala और प्रेयर्स की इमोजी लगाए थे। इसके बाद ड्रेक ने भी sidhu moosewala पाजी का एक फोटो लगाते हुए लिखे थे रिप मूसे, और हाई रेज ने भी एक sidhu moosewala पाजी का फोटो पोस्ट करते हुए कैप्शन पे लिखे थे RIP Sidhu Moosewala fly high very sad. और इस मैटर पर Karan Aujla भाई भी एक स्टोरी लगाते हुए लिखे थे ओह वाहे गुरु मापे अनुबल बख्शी। हरजस भाई लिखे थे देसी टुपाक। हनी भाई भी एक स्टोरी लगाते हुए लिखे थे शॉकिंग। और भी काफी सारे आर्टिस्ट काफी सारे स्टोरीज लगाए थे, सारे तो मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकता एक वीडियो में, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और आप लोग देख सकते हो एक आर्टिकल्स पे लिखा है Canada based gangster Goldy Brar and Lawrence Bishnoi takes responsibility of Sidhu's murder. और जिसके बाद गोल्डी बरार ने फेसबुक पर एक पोस्ट करे थे पंजाबी में, वो आप लोगों को हिंदी में बता देता हूँ। राम राम सभी भाइयों को सत श्री अकाल। ये जो sidhu moosewala का काम हुआ उसका जिम्मेदारी मैं गोल्डी बरार लेते जाए। और मर्डर का रीजन आप लोग देख सकते हो, लिखा है कि हमारा भाई के कातिल में इसका नाम आया था, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की थी, ये हमारा खिलाफ चल रहा था, दिल्ली पुलिस ने उसका नाम मीडिया के सामने रख दिया था, लेकिन अपने पावर के वजह से बच गया था। और sidhu moosewala पाजी का यूट्यूब चैनल पे कम्युनिटी टैब में एक पोस्ट आया है पंजाबी में, जिसका मीनिंग है those who love Sidhu Moosewala are told that no date has been set for the last cremation as the family decides after the autopsy you will be notified. और जिसके बाद एक फोटो कम्युनिटी टैब पे डाले थे जिस पर पंजाबी में कुछ लिखा हुआ है, अगर आप लोग समझ गए हो तो comment में बताना। तो अभी हम लोग बात करेंगे krsna भाई के बारे में। तो krsna भाई एक ट्वीट करते हुए लिखे थे love to everyone who supports me and shows me love, you guys are the reason I do this, hashtag it's Awam till end for real. तो अभी हम लोग बात करेंगे सीधे मौत के बारे में। तो आप लोग जानते हो सीधे मौत का एल्बम आया था नायाब, वो एल्बम जो है एप्पल म्यूजिक पर तीन नंबर पर ट्रेंड कर रहे हैं और उसी को अपने स्टोरी पे डालते हुए सीधे मौत लिखे थे केंड्रिक भाई नंबर टू और तीन दोस्त नंबर थ्री। तो चलिए अभी हम लोग बात कर रहे थे रागा भाई के बारे में। तो रागा भाई अपने इंस्टाग्राम पर कुछ फोटो पोस्ट करते हुए कैप्शन पे लिखे थे on to the next one. तो हो सकता है रागा भाई की तरफ से हम लोगों को जल्दी कोई नया ट्रैक देखने को मिल जाएगा। तो अभी देखते हैं वो ट्रैक कब आता है। तो इस वीडियो में तो इतना ही, मिलता है आप लोगों से और एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.